कि स्लाम अरिकुम मुँल कंटिनु रोजूरज को कवर किया था और आज जो है जो चीज्श हम कवर करने वाले वह है ले लेर टू और लेर येजिस्विश टो ये क्यां पहां पर यूज करते हैं कि इन स्विचिस का Ben zit कि फंक्शनेलटी क्या होती थैच तो आप जानते हैं कि जैसे कि यह scenario based training है तो जो चीज भी हम discuss करेंगे वो real time scenario के साथ discuss करेंगे कि उसको कहां पी use करना है और उस device का purpose क्या है फिर उस device की जो procurement है वो कैसे की जाती है उसको purchase कैसे की जाता है उसको model selection वगरा तो यह सारी चीजें हम इस class में बता रहे हैं आपको class बहुत interesting है आप साथ में connected रही है और इसमें बहुत मज़े की चीजें आने वाली है I hope कि once you feel and inshallah I am 100% sure inshallah once this class finished you will be you have a very good knowledge for the network and security ओके जी तो हम अपनी class में वापस आते हैं कि यहां पर हमारा जो topic है वो है layer 2 और layer 3 switches का basically layer 2 और layer 3 switches होते क्या है तो सबसे पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि switch होता है उसकी functionality क्या होती है तो हमारा यह simple सा network है अपनी company का और इसमें हम कुछ चीजें जो है वो जो प्लेस की ही है जिसमें routers है, switches है, servers है, endpoints है तो as हमारा course जो है जैसे जैसे grow कर रहा है तो हम यह सारी चीजें उसमें one by one discuss करते जा रहे है तो आज जो discuss करेंगे वो है switch तो switch basically क्या होता है switch जो है वो एक device होती है network की और जिसमें आके आपकी सारी जो devices हैं endpoints हैं वो आके उसमें connected होते हैं अगर आपने घर में देखा होगा तो एक जगह पर एक modem पड़ा होता है उस modem के साथ सारी devices जुड़ी होती है एक cable जो है वो जो बाहर PTCL या मोबी लिंक या टेलिन और वाट एवर दाइस पी उसको जा रही होती है और दूसरी cable जितनी भी है वो आपके उस modem के साथ connected होती है तो वो basically जो modem है वो switch का काम भी कर रहा होता है तो switch होता क्या है आपके पास एक और example अगर आपने यह scenario भी नहीं देखा तो एक और चीज़ है आप एक socket थी और उस एक socket से हमने three different sockets जो है वो extend की है ठीक है तो basically switch जो है वो भी same काम कर रहोता है आपके पास एक cable आ रही होती है और उसके बाद फिर multiple cables, multiple devices जो है वो आपने network के साथ connect करनी होती है तो वो जो extension आपको मिलती है वो जो device है जो यह काम perform करती है उस device को हम क्या बोलते है उसको switch बोलते है अब switch के अंदर different किसम की categories है आप जैसा कि जानते हैं कि आप अपी branch three में काम कर रहे हैं ठीक है तो हमने branch three को consider किया हुआ है इसमें सारे changes जो है वो हम perform कर रहे है यहां पर एक device जो है वो हमने place की है यह वाली ठीक है अब यह switches का काम कर रही है इसमें क्या है कि सारी जितनी बी यह devices है PC है IP phones है camera है printer है whatever the device is connected to switch और यह switch के साथ connected है ठीक है अब यह switch जो है basically layer 2 functionality क्या होती है कि just इसमें same broadcast के अंदर सारे devices रहती है ठीक है जितनी भी devices है वो सारी एक broadcast के अंदर रहती है broadcast मतलब इसकी example आपको मैं यह देता हूँ कि for example यह एक कमरा है और इस कमरे के अंदर इस room के अंदर एक यहां पर आपका दोस्त या कोई भी उस room में वो कुछ class में उस room में बोल रहा है कुछ चीज तो सारे कमरे में उसकी आवास जाएगी तो यह है उसकी broadcast domain अगर इसको दू करना पड़ेगा वहां तक reachability के लिए तो इसी तरह हम जो है switches में network में हम partition कर देते हैं जो logical partition बोलते हैं उसको बोलते है VLAN ठीक है virtual LAN ठीक है local area network तो उसमें क्या होता है कि virtual LAN में क्या होता है कि हम switch को physically नहीं virtually divide कर देते हैं कि हमारे पास real में तो एक ही switch होता है जैसे यहां पर हमारे पास एक ही switch है अगर आपने यहां पर notice किया हो तो मैंने दो VLAN यहां पर define कि हुई है VLAN इन्शाला मैं आगे जो class है उसमें जब हम create करेंगे तो उसमें इसको explain करेंगे आपने यहां बस इतना समझना है कि VLAN क्या होती है virtual LAN कि हम switch को एक ही switch है उसको physically नहीं logically logically मतलब उसकी configuration में जाके उसको हम दो हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं तो उससे क्या होगा कि यह जो हिस्सा है यह जो data VLAN है यह separate रहेगी और नीचे जो wise VLAN है वो separate रहेगी और यह एक दूसरे के साथ अगर इनको connect होना है कुछ ऐसी traffic होती है जो VLAN के अंदर ही रहती है ठीक है guys यह चीज़ याद रखनी है कि VLAN को हम हमेशा segment करने के लिए network को differentiate करने के लिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि हम नहीं चाहते कि यह इस VLAN से दूसरे VLAN में जाएं जितनी बड़ा network को का noise उतनी ज्यादा बढ़ती जाएगी आप layer 2 को जितना बड़ा रखेंगे for example आ अगर हम पूरा network एक ही layer 2 में एक ही broadcast में रखेंगे तो उससे जो issue आएगा network में वो यह होगा कि बहुत ज्यादा noise create होगी तो इस issue को handle करने के लिए हम उसकी segmentation कर देते हैं और जब हम segmentation कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हम यह करते हैं कि जैसे for example यह मेरी एक VLAN है data की ठीक है data V VLAN और यहां पर दूसरी जो मेरी VLAN है वो है वाइस की ठीक है अब होगा क्या कि जो वाइस की traffic है वो data की traffic के साथ नहीं जाएगी मतलब intersect नहीं करेगी broadcast domain में ठीक है यह यहाद रखना है layer 3 में आप एक दूसरे से communicate कर सकते है वो layer 3 हमेशा क्या होती है unicast होती है यहां पर मैं वहां पर आपने hello guys के नाम से speech start की hello guys अब जितने भी वहां पर बंदे बैठे हैं जितने भी student हैं जितने भी आपके fellows बैठे हैं जो भी इस room में participant है वो सब तक आवाज पहुंची और सब उसमें उन्होंने response किया ठीक है और अकर उसमें दो group है males और females के तो आपने का कि जितन कर दिया लेकिन उसमें भी multiple parties हैं तो इसको हम broadcast नहीं कहेंगे इसको क्या कहेंगे इसको multicast कहेंगे ठीक है कि एक certain group तक एक certain group of devices तक और group of persons तक आपने अपनी वो जो आवाज है यो जो message है वो पहुंचा है network में भी same होगा certain group of devices तक यह multicast होगी unicast क्या होती है कि one to one ठीक है आ Muhammad, Aslam, Ali, Iftahar, whatever the name आपने एक certain person को name जो है उसका call करके उसको बलाया तो यह होगी unicast, same concept and network में भी, बिल्कुल exactly same cost है, multicast to everyone in the room, in that area, sorry broadcast, multicast to certain group of people, certain group of devices, ठीक है, unicast one to one, यह अपने चीज़ें याद रखनी है, अब जब यह हम switch create कर रहे हैं तो layer 2 जो है जब हम उसको break करते हैं, जब उसको हम layer 3 में divide करते हैं, यानि जब उसकी logical partition करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको VLAN बोलते हैं, ठीक है, जब भी हम network में logical partition कर रहे होते हैं, तो VLAN उसक को, जो real life में बहुत ज़्याद आपको use होगा, तो VLAN का को concept पता होना चाहिए, VLAN होती क्या है, physical नहीं, logically आप switch को, उसको distribute कर देते हैं, ठीक है, configure, जो है, उसको configuration में जाके हम आगे इसको live देखेंगे भी, दूसरी चीज़ क्या है, करते क्यों है, traffic जो है, network की segmentation के लिए, और सबसे important चीज़ यह है, कि आप जो VLAN network में create कर रहे हैं, वो एक switch में आप VLAN create करते हैं, फिर दूसरे switch में भी VLAN create करते हैं, और दोनों switches के दिर में हाँ trunk बनाते हैं, यह सारी चीज़ें आगे आपको बताएंगे, तो वो दोनों, फिर, दोनों switches के अंदर जो भी VLAN है, वो एक network मन जाता है, यानि कि एक layer 2 broadcast मन जाती है, तो I hope कि यह जीज़ें आपको clear होंगे, अगर कुछ भी question आता है, आपके mind में को भी comment आता है, तो definitely आप वीडियो के comment section में जाएं, वहां पे आप अपना question पास करें, तो इंशालला आपको answer किया जाएगा, तो अब यह तो हमार जाएगा था कि device जो है, वो layer 2 का concept था, कि layer 2 switches क्या होते हैं, अब layer 3 switches क्या होते हैं, कि उसमें क्या होती है, कि router की functionality भी आ जाती है, जैसा कि मैंने आपको previous lecture में यह बात बताई थी, कि जो device होती है, उसका role जो होता है, वो अब बहुत ज्यादा क्योंकि device की capacity बढ़ गया है, तो अब dedicated devices नहीं होती, बलकि वो devices भी आ रही हैं, जो same time multiple काम कर सकती है, तो इसी तरह हमारा जो switch है, इसमें हम layer 2 भी करवा सकते हैं, layer 2 तो करना ही करना है, क्योंकि उसका basic role है, और plus में 7 में layer 3 जो है, वो कर सकते हैं, layer 3 क्या होता है, कि आपने यहां पे एक switch है, और उसके द layer 2 में, इसके लिए आपको एक layer 3 device जो है, वो चाहिए, यानि कि आपने switch बनाया और उसमें multiple communication करवानी है, VLANs के अंदर, अगर यह layer 2 है खाली, ठीक है, यह याद रखने, अगर layer 2 है, तो यह नहीं होगा, possible नहीं है, इसके लिए आपको layer 3 device चाहिए, तो आपको top एक layer 3 router लग क्या आती थी, okay, let's give me another color, ऐसे traffic हो क्या आती थी, ठीक है, अब क्या है, कि आप उसी device के अंदर, जो new concept है layer 3, यह layer 3 है यहाँ पर, यह layer 3 device और यह layer 2 है, यानि कि जब inter VLAN, दो segment को, दो चीज़ों को आपने जोड़ना है, तो उसके लिए आपको layer 3 device चाहिए, वो router भी हो सकता है और वो switch भी हो सकता है, और वो switch भी हो सकता है, layer 3 switch भी हो सकता है, L3 switch जिसको हम बोलते हैं, जिसको आज हम डिसकस कर रहे हैं, वो आपकी firewall भी हो सकती है, तो यह तीनों चीज़ें जो है, यह inter VLANs, जो routing है, उसको कर सकती है, ठीक है, तो अब क्यूंकि टेक्नालोजी बहुत advanced चली की है, devices काफी modern आगी है, तो इसमें क्या होता है, कि layer 3 और layer 2 एक ही device में merge कर दिया जाता है, और उसके अंदर आप दोनों functionality जो है, यानि कि layer 2 plus layer 3, यह दोनों function जो है, आप एक ही device में कर सकते हैं, I hope कि यह concept आपको clear हो गया होगा, अगर हम बात करें कि हम अब देखते हैं कि कौन-कौन से switches हमारे पास available हैं, तो simply हम जी अपनी favorite website पर जाते हैं, जो कि Cisco.com है, और आपने यहां पर product पर जाना है, product के बाद आपने switches networking और यहां पर switches में जाना है, ठीक है, जब आप यहां पर जाएंगे product और switches में, तो यहां पर आपको एक बहुत सारे model जो है, वो switches के म वो यहां पर हमें देखने को मिलते हैं, जैसे for example, मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूँ कि हमारे अंदर जो data center के अंदर जो devices use होती हैं, और इसी तरह जो network use होता है, तो उसमें different किसम की capacity के में devices चाहिए होती है, for example, यहां पर आप अगर आप branch में हैं, तो वहां पर बहुत चोटे से, थोड़े से PC होते हैं, और उनकी जो requirement होती है, वो बहुत minimum होती है, तो वहां पर हम कौन सी चीज यूज़ करते हैं, कौन सा switch यूज़ करते है, land switch, ठीक है, land switch, देखें गाइस, जो सबसे important चीज़ है, वो है, आपको devices की information होना, उसकी role और functionality के बारे में पता होना तो अगर आप proper device selected हो, ये day to day, आप जब life में चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि being a network, आप Google पर जाके how to configure a VLAN, simply आपको पता चल जाएगा कौन सी 2-4 command है, उसके बाद VLAN जो है, वो configure हो जाती है, लेकिन जब आप real में कर रहे होते हैं च चेज कहां से कर सकते हैं, उसको देख कहां से सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस lecture में, इस class में आपको बता रहा हूँ, और I hope that you are enjoying the class, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये lens switches हैं, lens switches में different किसम के models हैं, अब इसमें again, आपके depend करता है किस तरह की requirement, अगर हम एक model य 9200 series जो switch है, यह दिया है, तो अब यहाँ पे देखें कि आप इसमें different किसम के model जो है, वो है, और वो model depend करता है आपकी requirement के उपर, जैसे कि ये आप first model जो देख रहे हैं, इसमें क्या है, ये देखें, capacity कितनी है, और इसमें 32 virtual networks जो है, वो इसमें use कर सकते हैं आप, और उसके किलावा multiple ports हैं, यह देखें, यहाँ पे ports इस switch की different capacity है, 8R12 multi-geek ports up to 10G, जहाँ पे देखें, यहाँ पे different capacity है, तो यह आपकी requirement है, वहाँ पे depend करता है कि आप कौन सा switch कौन सा model जो है, वो use कर रहे होते हैं, अगर आप इसकी data sheet में जाएं, तो वहाँ पे आपको further और more clear information मिल ज करना है, और उसकी selection जो है, वो कैसे करनी है, ठीक है, तो अब यहाँ पे मैं इसकी data sheet में गया, अब मेरी requirement है कि मुझे चाहिए 24 port, ठीक है, मुझे चाहिए POE, POE का concept क्या होता है, POE का concept जैसे मैंने आपको बताया कि POE power over Ethernet, यानि कि आप जो है, जो भी device है, जैसे for example, इसको network चाहिए, ठीक है, network चाहिए, और दूसरा इसको साथ में power चाहिए, ठीक है, device को perform करने के लिए, अब network में concept है, POE का, power over Ethernet, यानि कि एक ही cable आप use करेंगे, यह switch जो है, यह power के साथ भी connected है, और network के साथ तो है ही है, तो यह switch जो है, जब आगे, अगर यह POE switch है, तो इ उसको power भी देगी, और उसको, उसी cable के थुरू network भी provide करेगी, यह होता है, POE concept, ठीक है, तो मेरी जो requirement है, मुझे, चूँकि यह मेरी branch है, branch 3 में, मैं as a network engineer काम कर रहा हूँ, हम पर मैंने switch place करना है, और मैंने देखा कि यहां, पर maximum जो है, वो 20 devices हो सकती है, तो मेरी requirement है, वो 20 to 24 port switch मुझे चाहिए, यानि कि 24 devices जिसमें connect हो सके है, अगर 20 devices मेरी requirement है, और 4 जो है, उसको मैं as a future expansion के लिए उसको रखूँगा, तो मैं यहां पर जो device select करने वाला हूँ, तो मैं यहां पर जो device select करने वाला हूँ, तो मुझे चाहिए 24 port POE, अब देखें, यहां पर आपने दो पड़ेगी, अगर आप चाहते हैं, नहीं, मैं एक switch लेके जाता हूँ, वो power भी distribute करें, और साथ-साथ में data का का काम जो है, networking का काम वो भी करें, तो यहां पर यह जो switch है, 24 port, full POE, प्लस यह जो है, इसको मैं switch को select करूँगा, अब यह मैंने model select कर लिया, यह final हो गया, और इस है, यहां पर दी हुई है, कि 10, 100, 1G, 1G, पोर्ट होंगी, इसकी हर पोर्ट जो है, वो one gigabyte पे operate करेगी, और उसके अंदर जो power supply है, वो किस तरह की है, उसके साथ POE का option है, POE plus है, full POE है, यानि कि उसकी सारी पोर्टs POE के तोर पे काम करें, कुछ होता है, just POE, उसमें क्या ह पाता, तो उसके लिए हमें क्या चीज़ चाहिए होती है, हमें वो switch चाहिए होता है, जिसके 24 ports full POE operate करें, ठीक है, I hope कि आपने ये चीज़ें enjoy की होंगी, और आज का session जो है, यहां पे हम close करते हैं, तो हम इसको summarize just ये करते हैं, कि हमने branch 3 में as a network engineer काम कर रहे हैं, और यहां हमें एक device चाहिए है, जिससे हम multiple devices connect कर सकें, तो उस device कौन सी device हमें चाहिए होगी, हमें चाहिए होगा layer 2 और layer 3 switch, और layer 2 और layer 3 switch में हमने switch model choose करना है, हमने Cisco की website पर जाना है, वहां पर product networking, और फिर उसके थरू होते हुए हम switch का model choose करेंगे, select करेंगे, जब हम उसको define कर लेंगे तो हमें क्या requirement है, कितने ports का switch चाहिए, तो वह सारी चीज़े जब हम अपनी उसकी data sheet में देखेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि यहां पे हमने कौन सा model जो है, वो select करना है, I hope that you enjoy the lecture, और आपको clear हो गया होगा कि layer 3, layer 2 switch क्या होता है, कांप इसको use किया जाता है, stay connected, आग और freely, feel free to ask me, comments में आपको कुछ, आपको कुछ, अपनी professional life में कुछ issues आ रहे हैं, तो आप हमारी side के उपर जा के वहां पर question कर सकते हैं, free of cost आपको consultancy मिलेगी, और यह सारी चीज़ें आपको provide की जाएंगी, thanks for watching, stay connected.